हेलो दोस्तों, welcome to Shiv Shanti classes. Shiv Shanti classes में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में अध्याय 8 समचतुर्भुज का यह हमारा पार्ट नंबर 11 वीडियो है। इस वीडियो में हम exercise 8.1 का एग्जाम्पल नंबर 6 अच्छे से कंप्लीट करेंगे। ठीक, तो चलिए शुरू हो जाते हैं। ये रहा हमारा एग्जाम्पल नंबर 6। पढ़ते हैं और समझते हैं कि हमें क्या-क्या दिया है और क्या-क्या निकालना है। क्या बोल रहा है example number 6, A B C D एक समांतर चतुर्भुज है। ए बी सी डी एक क्या है, समांतर चतुर्भुज है, अर्थात पैरेललोग्राम है, जिनमें, जिसमें P और Q क्रमशः सम्मुख भुजा ए बी और सी डी के मध्य बिंदु है। अर्थात जो P पॉइंट है और Q पॉइंट है वो ए बी और सी डी का क्या है, मध्य बिंदु है। अर्थात ये इसके बराबर है और ये इसके बराबर है। ठीक, यहां तक समझ में आ गया। और जो सम्मुख, अ, क्या है, आकृति 8.18 में दिया गया है। यदि A Q, A Q D P, D P कहाँ पे एस पर प्रतिच्छेद करती हैं, और जो बी क्यू है और सी पी है वो कहाँ पे आर पर प्रतिच्छेद करते हैं। इतना हमें क्या है, गिवन पॉइंट है। अब हमें क्या करना है, प्रूफ करना है। पहला पॉइंट क्या प्रूफ करना है कि ए पी सी क्यू एक समांतर चतुर्भुज है। कौन कौन सा, ए पी सी क्यू, कौन कौन सा, ए पी सी क्यू, अर्थात ये, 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 ये क्या है, एक समांतर चतुर्भुज। क्या करना है, प्रूफ करना है। दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट क्या कह रहा है कि D P B Q, D P B Q इसे भी क्या करना है, एक समांतर चतुर्भुज प्रूफ करना है। ये दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरे पॉइंट, तीसरे पॉइंट में कौन कौन से किसको प्रूफ करना है हमें, पी एस क्यू आर, अर्थात कौन कौन सा, पी एस क्यू आर, ये जो अंदर छोटा सा बन रहा है ना, उसे भी हमें क्या करना है, समांतर चतुर्भुज अर्थात पैरेललोग्राम प्रूफ करना है। तो हमें तीन पैरेललोग्राम प्रूफ करने हैं इस फिगर में। तो चलिए शुरू हो जाते हैं। सबसे पहले पहला वाला शुरू करते हैं। कौन सा, किसे प्रूफ करना है हमें, ए पी सी क्यू, इसे हम प्रूफ करते हैं। कैसे प्रूफ करते हैं, इसमें आप क्या क्या प्रूफ करेंगे। सबसे पहले आमने सामने की भुजा क्या होगी, समांतर हो और बराबर हो, अर्थात पैरेलल हो और इक्वल हो, ये हमें प्रूफ करना है। तो पहले हमारे पास जब ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज दिया है तो हमारे पास ऑलरेडी पता है कि जो ए बी है वो समांतर है सी डी के। जब ए बी समांतर सी डी है, ए बी समांतर सी डी है, तो ऑलरेडी कह सकते हो कि ए पी भी समांतर हो जाएगा किसके, सी क्यू के, सी क्यू के, क्योंकि जो P पॉइंट है वो ए बी पर है और जो Q पॉइंट है वो सी डी पर है। यहां तक समझ में आ गया, अर्थात हमने इसको इसके समांतर प्रूफ कर दिया है। जब इसके समांतर प्रूफ कर दिया है तो अगला पॉइंट क्या करोगे आप, नेक्स्ट पॉइंट में करोगे कि जो ए पी है ना, ए पी हमारे पास, सबसे पहले आप समझिए, नेक्स्ट पॉइंट समझिए कि जो हमारा ए बी है वो बराबर होता है कितना, सी डी के, क्योंकि हमारा ए बी सी डी क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है, अर्थात पैरेललोग्राम है। और पैरेललोग्राम में क्या होता है कि आमने सामने की भुजा भी क्या होती है, बराबर होती है। तो ए बी बराबर सी डी हो जाएगा, और इधर भी हाफ कर दो और इधर भी हाफ कर दो, तो जब ए बी का आधा क्या हो जाएगा, ए पी हो जाएगा, क्योंकि ये आपस में क्या है, बराबर है। तो हमें इसको पूरे की जगह आप इसका हाफ, इसका हाफ करेंगे तो ए पी हो जाएगा, तो ए पी हो जाएगा। और हाफ हाफ सी डी, इसका आधा, आधा क्या हो जाएगा, क्यू सी हो जाएगा, या कि फिर सी क्यू, तो सी क्यू हो जाएगा। तो अर्थात जो हमारा ए पी है, A P, A P C Q क्या है, आपस में समांतर भी है और आपस में बराबर भी है। तो आप कह सकते हो कि हमारा जो चतुर्भुज कौन सा, कौन सा चतुर्भुज, D sorry A P C Q क्या है, ये समांतर चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज अर्थात पैरेललोग्राम है। ठीक, समझ में आ गया। तो हमने इस वाले को पैरेललोग्राम समांतर चतुर्भुज प्रूफ कर दिया है। उसी प्रकार जब आप क्या करेंगे, दूसरे पॉइंट में, दूसरे पॉइंट को समझिए, दूसरे पॉइंट में किसको प्रूफ करना है, इसे प्रूफ करना है समांतर चतुर्भुज। ठीक, तो इसे जब प्रूफ करेंगे तो क्या होगा, आपको ये तो ये आपस में समांतर है, पैरेलल है, तो आपको ये भी आपस में समांतर मिल जाएंगे। फिर उसी प्रकार जब ये इसके बराबर हो गया तो बचा हुआ भाग क्या है, ये इसके बराबर हो जाएगा। तो ये क्या है, आपस में समांतर भी हैं और बराबर भी हैं। तो उसके बाद आप कह सकते हो कि पी बी क्यू डी ये भी आपस में क्या है, ये एक समांतर चतुर्भुज बना रहे हैं। Point P B Q C D ये आपस में क्या बना रहे हैं, एक समांतर चतुर्भुज बना रहे हैं। तो आपने दूसरा पॉइंट भी आपको प्रूफ हो चुका है। अब मेन करते हैं तीसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट कौन सा है, तीसरा पॉइंट है पी आर क्यू एस। इसे हमें क्या करना है, समांतर चतुर्भुज प्रूफ करना है। तो उसके लिए क्या करना होगा वो देखिए। तो इसमें आप देख सकते हैं कि कौन कौन सा हमारे पास ये साइड है और ये साइड, इसे क्या करना है, समांतर प्रूफ करना है। ठीक, समांतर प्रूफ करना है ना। तो क्या करेंगे आप, अभी जस्ट पहले आपने कौन सा, इस वाले चतुर्भुज में आपने इसे समांतर चतुर्भुज प्रूफ किया था, अर्थात ये इसके समांतर है। जब ये इसके समांतर है अर्थात डीपी समांतर है क्यूबी के, क्यूबी के, तो आप कह सकते हैं कि जो एसपी होगा वो समांतर हो जाएगा किसके, क्यू आर के।
ये आपका यहाँ पे पॉइंट समझ में आ गया कि ये इसके समांतर कैसे हो गया। उसी प्रकार हमारा जो फर्स्ट वाला क्वेश्चन था, कहाँ, जो ये इस वाले ट्रायंगल को, इस वाले चतुर्भुज को हमने क्या किया था, समांतर चतुर्भुज प्रूव किया था इस वाले को। तो जब इस वाले को समांतर चतुर्भुज किया था तो कहाँ पे ए क्यू पैरेलल हो जाएगा किसके, सी पी के हो जाएगा, अर्थात ये वाला लाइन इसके समांतर हो जाएगा। जब ये वाला लाइन इसके समांतर हो जाएगा तो यहाँ पे जो क्या है, एस है, आप देखिए यहाँ पे क्या है, एस है और आर है, तो वहां पे क्या पता चलेगा, जो एस क्यू है, एस क्यू वो समांतर हो जाएगा किसके, आर सी के, आर सी के। तो ये, ये इसके समांतर हो गया और ये इसके समांतर हो गया। जब ये आपस में आमने सामने की भुजा क्या हो गई, समांतर हो गई, तो क्या कह सकते हो कि जो चतुर्भुज पी आर क्यू एस है वो क्या है, एक समांतर चतुर्भुज प्रूफ हो चुका है। ठीक, तो आपका यहाँ पे पहला, दूसरा और तीसरा तीनों पॉइंट, जो हमारा तीनों पॉइंट है वो क्या हो गए, प्रूफ हो चुके हैं। तो उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा। इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम शुरू करेंगे exercise 8.1। अभी तक हमारे सारे एग्जाम्पल कंप्लीट हो चुके हैं। पुराने वीडियो आपको देखना है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस चैप्टर का लिंक मिल जाएगा, टेंथ में चैप्टर नंबर 8 का लिंक मिलेगा, वहां आपको वीडियो लाइन से पार्ट बाय पार्ट दिख जाएगी, वहां से आप सारी वीडियो कवर कर सकते हैं। कोई दिक्कत आ रही है, वीडियो ढूंढने में दिक्कत आ रही है, किसी प्रकार की दिक्कत आ रही है, तो आपको लास्ट में व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, वहां से आप मैसेज करके पूछ सकते हैं। वीडियो कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को इस वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, किसी भी चीज़ का कोई चार्ज नहीं है। ठीक, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में exercise 8.1 के साथ। तब तक अपना और अपने परिवार वालों का ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
न्यू स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि सभी वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहें।